हे क्यूटी पाइस, इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि फू के अंकल को तो अलग ही चुल मची हुई है। उसने जिस बंदे को फू के पास इंटरव्यू के लिए भेजा था ना, उससे तो फू ने खाना बनवा लिया। अब वो सोचने लगते हैं कि आखिर फू प्लान क्या कर रहा है। कहानी शिफ्ट होती है और अगले सीन में हम देखते हैं कि जिया चुपचाप से होटल में बैठी हुई थी तो वहाँ पर उससे बात करने के लिए जेन आता है। बार बार फू से कॉल कर रहा था तो वो कॉल काटे जा रही थी। जेन उससे पूछता है क्या हुआ, तुम लोगों को फिर झगड़ा हुआ क्या? जिया कहती अरे नहीं यार, ढक्कन है, उसने मुझसे कहा था कि मुझसे मिलना नहीं, कल मेरा कोई कॉल नहीं उठाना, और खुद ही देखो कितना कॉल पर कॉल किए जा रहा है। वो लोग अभी बात ही कर रहे होते हैं कि वहाँ पर आइजिन आ जाती है। आइजिन को देख करके जिन खिसक लेता है। वो आइजिन से पूछती है कि तुम्हारा बॉस ऑफिस आ गया क्या? इससे पहले कि आइजिन कुछ आंसर दे पाती, वहाँ पर आ जाता है लीन। आज लीन की पर्सनालिटी का टाइम था तो आकर के जिया से बात करता है कि तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही हो? जिया कहती है तुम्ही ने कहा था ना कि मेरा कोई फ़ोन नहीं उठाना, मैं मिलने के लिए कहूँगा तो मुझसे मिलना नहीं, और फिर तुम ही आ गए हमसे मिलने के लिए। लीन समझ जाता है कि अच्छा तो ये फू का काम है, उसने जिया को कहा है नहीं मिलने के लिए और कॉल नहीं उठाने के लिए। वो जिया को कहता है ऐसा है ना कि मेरा प्लान चेंज हो गया, ठीक है, अब तुम कल मत मेरा फ़ोन उठाना, कल हमसे नहीं मिलना, और हाँ मुझे ना डॉक्टर के पास भी कल ही जाना है। लीन जब ऑफिस में जाता है तो आइजिन उसे कहती है कि आज तुम कहीं भी नहीं जा सकते हो, आज तुम्हारा बहुत टाइट शेड्यूल है, तुमने कल ही कहा था कि आज तुम सारा मीटिंग कंप्लीट कर ही के जाओगे। लीन समझ जाता है कि फू इसलिए ये सब कर रहा है ताकि वो जिया से ना मिल सके। वो बेचारी कंफ्यूज पे कंफ्यूज हुए जा रही थी। खैर रात में हम लोग देखते हैं कि जब फू घर जाता है ना तो दोनों पर्सनालिटी आपस में बात कर रही होती है। फू उसे कहता है कि आई थिंक कि हम दोनों को इस तरीके से डर्टी गेम्स खेलना बंद कर देना चाहिए, एक बिल्कुल फेयर लड़ाई लड़ते हैं, जो जीतेगा जिया उसकी। इस तरीके के ड्रामे हम लोग बंद करते हैं। तो लीन भी इस चीज़ पे रेडी हो जाता है। अगली सुबह उसका जिया की कॉल से नींद खुलता है। जिया उसे कहती है तुम ढक्कन इंसान, तुमने आज हमारा डेट सेट किया था और तुम दूसरी कंट्री चले गए। लीन को तो कुछ पता ही नहीं था। एक्चुअल में जब फू की पर्सनालिटी एक्टिवेट थी ना तो वो दूसरी कंट्री चला गया था बिजनेस ट्रिप का बहाना करके, ताकि लीन जिया से ना मिल पाए। वो बेचारा बालकनी में चिल्लाते ही रह जाता है। आह, ये ड्रामा ना बेचारी जिया अकेले झेल रही थी, उसे तो कुछ समझ ही में नहीं आ रहा था। किसी दिन वो लीन के साथ डेट करती तो अगले दिन फू के साथ, और दोनों उसे हॉट पॉट ही खिलाने लेकर के जाते थे। और हर दिन वो लोग पूछते थे आज वाला डेट कैसा रहा, आज वाला हॉट पॉट कैसा रहा। हॉट पॉट खा खा के खा खा के जिया बेचारी वेट गेन करते जा रही थी, वो इरिटेट हो गई थी। किसी दिन लीन उसे वर्कआउट कराने के लिए लेकर के जाता, किसी दिन फू उसे वर्कआउट कराने के लिए लेकर के जाता। हे भगवान, वो इतना कंफ्यूज आ जाती है कि चली जाती है साइकेट्रिस्ट से मिलने के लिए।
वहाँ पे वो डॉक्टर को अपनी प्रॉब्लम बताती है कि किसी दिन मेरा बॉयफ्रेंड बहुत ही काम कूल रहता है, किसी दिन बहुत ही इनसिक्योर हो जाता है, मैं परेशान हो गई, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ, कहीं दो दो personality तो नहीं है उसमें यार। उसका डॉक्टर कहता है अब तुम्हारे दो बॉयफ्रेंड हैं, इसमें हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रिलेशनशिप काउंसलिंग नहीं होता है, अगर कोई और प्रॉब्लम हो तो बता सकती हो। लीन तो अपना काम कंप्लीट करने के बाद मस्त जिया के साथ डेट पे जाने के लिए बेताब था, लेकिन तभी वहाँ पर वो जो मिस्टर वैंग थे, वो बच्चे के पापा, वो आ जाते हैं अचानक से लीन को परखने के लिए कि उसने जो डील साइन करने के लिए बोला है उसके लिए वो फुल ऑन प्रिपेयर्ड है या नहीं। एंड फंडा ये था कि इसके बारे में तो लीन को कुछ पता ही नहीं था, फू को पता था, और ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर था। अगर ये डील में कुछ गड़बड़ हुई ना तो फिर फू के साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अब वो करे तो करे क्या, चुपचाप से बैठा हुआ था। वो बंदा फू से बात कर रहा था और उससे कहा था कि तुम एग्रीमेंट ले आओ, मैं भी देखना चाहता हूँ। अब बीच में आती है जिया। एक्चुअल में फू जब जिया के घर गया था ना तो उसे ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट दे करके बोला था कि अगर एग्रीमेंट में कुछ प्रॉब्लम हुआ तो तुम इसके थ्रू संभाल लेना। वो आती है और कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, फू ने सब कुछ पहले से ही प्रिपेयर करके रखा है। ये देख करके वो बंदा वैंग पूरा इम्प्रेस हो जाता है कि वो सच में सिंसियर है उसके साथ एग्रीमेंट साइन करने के लिए। वो काफ़ी हैप्पी मूड के साथ उसे कहता है कि ठीक है, हम लोग एग्रीमेंट साइन करने के लिए रेडी है। लीन जिया की कैपेबिलिटी देख करके काफ़ी खुश हो जाती है, खुश हो जाता है भाई साहब, इतने बड़े मैटर में जिया ने आज उसे संभाल लिया था। डील वील साइन करने के बाद वो लोग अपना मस्त ड्रिंक कर रहे थे, पार्टी मना रहे थे। जैसे ही एक सिप जिया लेती है ना, उसे चक्कर सा आने लगता है। लीन उसे कहता है कि चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, लेकिन आइजिन कहती है कि नहीं, अभी तुम घर नहीं जा सकती हो, इसके बाद की आफ्टर पार्टी तुम्हें अटेंड करना ज़रूरी है। जिया कहती है कोई बात नहीं, मैं चली जाऊँगी। वो कह के वहाँ से निकल जाती है, लेकिन जैसे ही वो रूम से बाहर निकलती है ना, उसे काफ़ी ज़्यादा चक्कर आने लगता है, उसका इयररिंग अचानक से नीचे गिर जाता है। और इधर सब लोग पार्टी एंजॉय कर रहा था। फू का जो फादर था, फादर नहीं जो अंकल था, वो तो कुछ ज़्यादा ही जेलस हो रहा था उसे देख करके। तभी वहाँ पर एक वर्कर को जिया का गिरा हुआ इयररिंग मिलता है, वो ला करके दिखाता है और कहता है कि आई थिंक ये जिया का है। आइजिन ले जा करके लीन को दिखाती है तो लीन समझ जाता है कि क्या मैटर है। अचानक से उसके सर में दर्द होता है और लीन की personality गायब हो जाती है, फू की personality वापस आ जाती है। वो समझ जाता है कि जिया को कुछ ना कुछ हुआ है। वो बीच पार्टी में सब कुछ छोड़ करके जिया के रूम पे निकलता है। जब वो वहाँ जाता है ना तो देखता है कि जिया नीचे बेहोश पड़ी हुई है, उसके सर से खून बह रहा है। वो जल्दी जल्दी उसे हॉस्पिटल लेकर के जाता है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर सारा चेकअप करते हैं और उसे आकर के बताते हैं कि एक्चुअल में इसकी हार्ट की प्रॉब्लम की वजह से ये बेहोश हो गई है और गिरी तो इसके सर में चोट लग गया है और कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ इसका ख्याल रखने के लिए अगर ऐसा दोबारा हुआ तो फिर बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है।
फू जिया का ख्याल रख रहा था। वहाँ पर जिन आता है तो वो उसे कहता है कि अब जिया ठीक है। हॉस्पिटल की सारी फॉर्मेलिटी पूरा करके आइजिन आती है। वो जिन को भी घर जाने के लिए बोलती है कि फू रात भर जिया का ख्याल रखने के लिए यहाँ पर है। वो दोनों वहाँ से बाहर निकलते हैं। फू अपने आप में सोचता है कि वो जिया को इस तरीके से हर्ट होते हुए नहीं देख सकता है, चाहे वो खुद की वजह से ही क्यों ना हो। वो अपने डॉक्टर को कॉल करता है और कहता है उससे मिलने के लिए वो अभी आए। और यहाँ से सीन शिफ्ट होता है। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जिन और आई जिन होटल हॉस्पिटल के बाहर बात कर रहे होते हैं। आईजिन उससे पूछती है कि तुम मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हो, मुझसे कोई गलती हुई है? जिन कहता है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, एक्चुअल में मैं कंफ्यूज हूँ। तो मुझे एक बात बताओ, अगर मुझे पता चले कि मेरा कोई फ्रेंड है, उसका फियांसे या हस्बैंड उसको धोखा दे रहा है तो मुझे क्या करना चाहिए? तो आईजिन उसे कहती है ऑब्वियस सी बात है तुम्हें उसे बता देना चाहिए। थोड़ी देर बाद आईजिन समझ जाती है कि जिन किसी और का नहीं उसी का बात कर रहा है। एक्चुअल में आइजिन का फियांसे ही उसे चीट कर रहा था। जिन उसे फ़ोटो दिखाता है कि देखो वो किसी और लड़की के साथ डेट कर रहा है, उसने खुद उन दोनों की बातें सुनी है। आइजिन को बहुत बुरा लगता है बट वो एकदम काम शो करते हुए टैक्सी लेकर के वहाँ से निकल जाती है। जिन को पता था कि आइजिन का दिल टूटा हुआ है, वो उसे अकेले नहीं छोड़ना चाहता था, तो वो उसके घर पे पहुंच जाता है बॉल लेकर के। दोनों वहीं पर खेलने लगते हैं। अब बॉल का आवाज़ सुन करके पड़ोसी चिल्लाने लगते हैं कि रात में कौन ही हल्ला कर रहा है, तो फिर बेचारी आइजिन को चुप रहना पड़ता है। वहाँ पर जिन उसका मूड ठीक करने के लिए उसके साथ टीवी पर गेम देखने लगता है। वो जानता था कि इससे बोर होकर के आइजिन को अच्छा लगेगा और वो सो जाएगी, और होता भी कुछ ऐसा ही है। थोड़ी देर गेम वेम देखने के बाद सच में आइजिन को नींद आने लगता है और वो जिन के शोल्डर पर ही सर रख कर के सो जाती है। हम्म हम्म अब भाई जिन का प्लान तो सक्सेसफुल हो ही रहा था। कहीं ना कहीं वो अब तो आइजिन को अपने से प्यार करवा ही लेगा। बेचारे का इतना साल का इंतज़ार जो था, अब तो मेहनत का फल मिलना ही चाहिए। अगले सीन में हम देखते हैं कि फू जिया का ख्याल रख रहा था, तो वहाँ पर उसका डॉक्टर उससे मिलने के लिए आता है। वो रूम से बाहर जाकर के उससे बात करता है। वो उससे कहता है कि अब बहुत हुआ, मेरी वजह से जिया को आज हर्ट हुआ है, अगर मैं उसे घर छोड़ने के लिए जाता तो शायद कंडीशन यहाँ पर नहीं आती। मैंने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि मुझे लीन के पर्सनैलिटी से पीछा छुड़ाना ही है। मैं ट्रीटमेंट लेने के लिए तैयार हूँ। उसका डॉक्टर उसे समझाता है कि तुम जिया की वजह से ट्रीटमेंट ले रहे हो, ये बहुत खतरनाक है, सिर्फ फिफ्टी परसेंट चांसेज है। बट फू को इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उसने फाइनली डिसाइड कर लिया। ये पार्ट यही कंप्लीट होता है। हम लोग जल्दी से मिलते हैं इस ड्रामा के नेक्स्ट पार्ट में।